हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gk Track में। तो दोस्तों, Railway group d परीक्षा 31 अक्टूबर को तीनों शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है। तो दोस्तों, जितने भी सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वे सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो दोस्तों, अगर आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो हमारे इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कई क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक पूरा देखते रहिए और आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में जो बेल आइकन उसे जरूर दबा दें ताकि जब भी मैं आगे वीडियो अपलोड करूँ आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है जो आज पूछा गया था, आधुनिक आवर्त सारणी में डी ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि जो हमारी आधुनिक आवर्त सारणी है तो डी ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं। तो डी ब्लॉक में तत्व पूछे गए थे कितने हैं। तो दोस्तों, कुल तत्व 40 हैं डी ब्लॉक में। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेंटीग्रेड में ध्वनि का वेग किसमें ज़्यादा होता है। दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था, जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड में ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा यानी किसमें होता है। तो दोस्तों, सबसे ज़्यादा ध्वनि का वेग ठोस में होता है। तो ये क्वेश्चन भी आज पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण त्वरण जी का मान कितना होता है। दोस्तों, ये क्वेश्चन कल से 2 से 3 बार रिपीट हो गया है, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर याद रखिए। मैं आपसे कल से दो, दो तीन बार ये क्वेश्चन आपको मैं बता भी चुका हूँ। तो गुरुत्वा, गुरुत्वाकर्षण त्वरण यानी जो छोटा जी होता है, स्मॉल जी, इसका मान कितना होता है, तो नाइन पॉइंट एक one, nine point eight one metre प्रति सेकंड स्क्वायर इसका मान होता है। तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों, जो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर पूछा गया था, चौवन ग्राम हीलियम, हीलियम में कुल कितने मोल होंगे। दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका जो सही आंसर था 13.5 मोल होंगे इसमें। मैं आपको बता दूं आपको किस तरीके से निकालना है। आपको यहाँ पर चौवन ग्राम दिया था, तो यहाँ पर चौवन ग्राम था। हीलियम की जो परमाणु द्रव्यमान होता है कितना होता है, 4 होता है। तो आपको यहाँ पर इसे 4 से भाग, भाग देना था। उसके बाद जो यहाँ पर निकल कर आता 13.5 इसके मोल निकल के आ जाएंगे। तो आप इस तरीके से किसी भी के किसी अगर आपको किसी भी तत्व के मोल दिए हों तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, 27 जुलाई 2018 को कौन सा दिन था। दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन प्रत्येक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं कैलेंडर के, तो आपको ये टॉपिक अपना पक्का कर लेना है। अगर आपसे ये टॉपिक अभी तक नहीं आता है तो हमें कमेंट में बताएं, मैं आपके लिए इस, इसके लिए एक वीडियो बना दूंगा काफ़ी आसान ट्रिक के साथ। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों, इसका जो आंसर होगा शुक्रवार इसका आंसर होगा। मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको 27 जुलाई दिया था तो आपको यहाँ पर 27 ले लेना है। उसके बाद आपको जब यहाँ 2018 है तो आपको यहाँ पर लास्ट के अंक 3 लेने हैं और यहाँ पर जो 0 है उसके यहाँ पर हम 1 मानते हैं, यानी कि आपको 118 लेना है। 118 को 4 से भाग देना है तो 4 दूनी 8, यहाँ पर आ जाता बचा 3, 4 नम 36, यानी कि 29 आ गया, 29 इसमें जोड़ देना है। उसके बाद हमें 118 भी इसमें जोड़ देना है और जो हमारे जुलाई का कोड होता है कितना होता है, सिक्स होता है। तो हमें इन्हें सबको जोड़ जोड़ देना है। तो हमें इन्हें जोड़ना है नौ सात सोलह, सोलह और आठ कितना हो गया चौबीस, चौबीस और छः तीस, तीस का जीरो हासिल लगा तीन, यहाँ पर दो और दो चार और एक पाँच, पाँच हो गया पाँच तीन आठ, और ये इधर का एक बच गया तो एक सौ अस्सी आ गया। अब एक सौ अस्सी को हमें सात से मल्टी सात से भाग देना है, एक सौ अस्सी को हमें सात से भाग देना है। तो सात दूनी चौदह बच गया चार, कितना हो गया सात, सात पंजे पैंतीस, शेष कितना बचा, शेष बचा पाँच। तो पाँचवें नंबर पर कौन सा दिन आता, पहले पे सोमवार, दूसरे पे मंगल, तीसरे पे बुध, चौथे पे बृहस्पति और पाँचवें पे शुक्रवार। तो इस तरीके से आप ये दिन निकाल सकते थे। तो शुक्रवार इसका दही सही दिन निकल आएगा। तो दोस्तों अगर आपको तक आपको अभी तक ये ट्रिक समझ में नहीं आई है तो हमें कमेंट में बताएं, मैं आपके लिए एक अलग से इस तरह ये जो ट्रिक है मैं वीडियो बना दूंगा इसका। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है ये Reasoning का क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पर दिया था पाँच अनुपात नौ, उसके बाद समानुपात सत्ताईस अनुपात क्या, यहाँ पर आपको बताना था। तो जिस तरीके से यहाँ पर पाँच का संबंध नौ से है उसी प्रकार आपको बताना था सत्ताईस का यहाँ पर क्या आएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना था, यहाँ पर आपको पाँच से मल्टी पाँच की मल्टीप्लाई दो से करनी थी तो दस आ जाएगा। इसमें से आपको एक घटाना था तो नौ आ गया। फिर सत्ताईस की मल्टीप्लाई दो से करनी थी, सत्ताईस दूनी चौवन, चौवन में से एक घटाना था तो कितना आ जाता फिफ्टी थ्री, इसका सही आंसर था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डब्लू का यहाँ पर मिरर इमेज नहीं है, यहाँ पर पूछा था डब्लू का जल में प्रतिबिंब कैसा बनेगा, तो ये क्वेश्चन में पूछा गया था। तो इसका सही आंसर एम था। जब आप डब्लू को जल में देखेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी कि इसका जो प्रतिबिंब बनेगा एम बनेगा। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। 2017 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ मराठी फिल्म के लिए किस फिल्म को दिया गया था? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो 2017 का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार था उसमें सर्वश्रेष्ठ मराठी फिल्म के लिए किसे दिया गया था। आप इसे यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर मराठी फिल्म के लिए पूछा था कि मराठी फिल्म के लिए किसे दिया गया था। तो जो कच्चा नींबू मूवी आई थी तो इस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ मराठी फिल्म के लिए यह अवार्ड दिया गया था। तो आप इसे याद रखिए। और मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन पहले भी एक बार पूछा जा चुका है, जिसने अगर हमारा पहले का वीडियो देखा होगा तो उसने इसका सही आंसर लगा दिया होगा, क्योंकि मैंने एक वीडियो में बताया था इस क्वेश्चन के बारे में। तो इसलिए मैं आपसे प्रत्येक वीडियो में यही कहता हूँ कि आप अगर आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो हमारे प्रत्येक वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि आपको देखने से पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कई क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये, आप सभी को पता होगा, आपने इसका सही आंसर लगा दिया होगा। तो अहमदाबाद को भारत का मानचेस्टर कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था, अगर आपको नहीं पता है तो आप इसे याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिहर और बुक्का राय ने किस साम्राज्य की स्थापना की थी? तो दोस्तों ये हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर, हरिहर और बुक्का राय ने किस साम्राज्य की स्थापना की थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी हरिहर हरिहर और बुक्का राय ने। तो दोस्तों ये दो भाई थे, इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था, तो आप इसे याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, असम राज्य के राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों असम राज्य के जो राज्यपाल हैं, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, तो ये आज भी पूछा गया था। तो जगदीश मुखी असम राज्य के राज्यपाल हैं, आप इसे याद रखिए। और दोस्तों बात करें कि असम के मुख्यमंत्री कौन है, तो सर्बानंद सोनोवाल असम के मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों अगर आपने सभी राज्यों के अभी तक मुख्यमंत्री याद नहीं किए हैं तो मैंने एक इसके लिए वीडियो बना दिया है, काफ़ी आसान ट्रिक के साथ मैंने वीडियो बनाया है। अगर आप उस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आपके सभी उनतीस राज्यों के मुख्यमंत्री आसानी से याद हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं या आप, आप हमारे चैनल में जाकर भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? तो दोस्तों तेलंगाना राज्य के भी मुख्यमंत्री पूछे गए थे। मैं आपको बता दूं, आप ये मत समझिए कि एक ही पेपर में यहाँ से दो राज्यों के राज्यपाल या मुख्यमंत्री कैसे पूछे जा सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जैसे आप सभी को पता होगा कि ये railway group D all India exam हो रहा है, तो कई सारे जोन है, पंद्रह सोलह जोन है, पंद्रह सोलह जोन वाइज पेपर हो रहा है, तो अलग अलग जोन में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आप इस चीज़ को पर ध्यान मत दीजिए कि एक ही शिफ्ट में यहाँ से एक मतलब राज्य से दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री पूछे गए थे, तो के चंद्रशेखर राव तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों अगर बात करें राज्यपाल की, तेलंगाना के राज्यपाल कौन है? तो इक्काडू श्रीनिवासन लक्ष्मी नरसिम्हन तेलंगाना के राज्यपाल हैं। और दोस्तों ये आंध्र प्रदेश के भी राज्यपाल हैं, तो आप इसे याद रखिए। आपको पता होगा एक दो राज्यों का एक राज्यपाल हो सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। और दोस्तों अगर बात करें आंध्र प्रदेश के, यहाँ पर गलत है लिखा हुआ, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री की, तो चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। और तेलंगाना आंध्र प्रदेश के राज्यपाल की बात करें तो इन दोनों राज्यों के एक ही राज्यपाल है, इक्काडू श्रीनिवासन लक्ष्मी नरसिम्हन, तो आप इसे याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है पंचायती राज, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था। अब मुझे पूरा क्वेश्चन नहीं मिल पाया है कि पंचायती राज से क्या क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन यहाँ से एक क्वेश्चन पंचायती राज से आज पूछा गया था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, ये Reasoning का क्वेश्चन पूछा गया था। मैं आपको बता दूं यहाँ किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था। आपको यहाँ पर दिया था छत्तीसगढ़, उसके बाद आपको यहाँ अनुपात में दिया था रमन सिंह। आपको बताना था जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ का संबंध रमन सिंह से है। उसी प्रकार से आपको बताना था कर्नाटक का संबंध किससे है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर था कुमार स्वामी, इसका सही आंसर था वो इसलिए क्योंकि जो यहाँ पर छत्तीसगढ़ दिया था तो इसके मुख्यमंत्री दिए थे इसके अनुपात में, तो रमन सिंह छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं। उसके बाद आपको कर्नाटक का बताना था, तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? कुमार स्वामी कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। तो इस तरीके से आपको ये Reasoning का क्वेश्चन आज दिया गया था। तो इसलिए मैं आपसे प्रत्येक वीडियो में यही कह रहा हूँ कि जितने भी उनतीस राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री और राज्यपाल आपके याद होनी चाहिए, क्योंकि प्रत्येक शिफ्ट में एक से दो क्वेश्चन राज्यों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, ये भी Reasoning का क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें आपको बताना था निम्न में से बताइए कौन सा भिन्न है। यानी दोस्तों आपको चार ऑप्शन दिए थे, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ तीन ऑप्शन अलग हो गए हैं। तो आपको चार ऑप्शन दिए थे, पहला था असम और तीन थे आपके त्रिपुरा, राजस्थान और मेघालय। तो ये चार ऑप्शन थे, इसमें से आपको बताना था कि इनमें सबसे अलग कौन सा है, यानी कि इसमें से आपको भिन्न बताना था। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर सी, इसका सही आंसर था कि राजस्थान, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो तीस तीन राज्य थे असम, त्रिपुरा, मेघालय, ये पूर्वी क्षेत्र के, यानी जो पूर्वी है, पूर्वी भारत के राज्य हैं, और जो राजस्थान है यहाँ पर ये पश्चिमी राज्य है, पश्चिम क्षेत्र का। तो इस तरीके से यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया था, आपको बताना था इसमें भिन्न कौन सा है, तो राजस्थान इसका सही आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पूछा गया था कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि सी ए ओ में पानी मिलाने पर क्या बनता है। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था, मैं आपको बता दूं यहाँ से एक क्वेश्चन कल और पूछा गया था, कल के एग्जाम में पूछा गया था जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है यानी कि बिना बुझा चूना होता है, उस बिना बुझा चूना होता है सी ए ओ, कल इसका फॉर्मूला पूछा गया था कैल्शियम ऑक्साइड का, तो सी ए ओ होता है जो बिना बुझा चूना होता है। लेकिन आज यहाँ पर पूछा गया है कि जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है बिना बुझा चूना, इसमें पानी मिलाने पर क्या बन जाता है। तो दोस्तों जब हम बिना बुझे चूने में पानी मिलाएंगे तो वह बुझा चूना बन जाता है। तो इसका जो सही आंसर था C A O H twice two ये बन जाता है। और इसका जो रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और इसे बुझा चूना कहते हैं सी ए ओ एच को। मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आज पूछा था सी ए ओ में जब हम एच टू ओ यानी कि पानी मिलाएंगे तो इसमें क्या बन जाएगा, C A O H twice two, इसका ये यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा बुझा चूना। तो इस तरीके से आज ये क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु की खोज किसने की थी? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि परमाणु की खोज किसने की थी, तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये भी। तो डाल्टन इसका सही आंसर था, डाल्टन ने परमाणु की खोज की थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पित्त कहाँ से स्रावित होता है? दोस्तों ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, कई बार पूछा गया है पहले भी। तो पित्त जो होता है ये यकृत से स्रावित होता है। और दोस्तों अगर बात करें कि पित्त कहाँ पर जमा होता है तो पित्त पित्ताशय में जमा होता है। तो आपको याद रखना है, आज पूछा गया था पित्त कहाँ से स्रावित होता है, यकृत से। और आपसे आगे पूछा जा सकता है कि यह जमा कहाँ पर होता है, तो आपको याद रखना है पित्ताशय में जमा होता है पित्त। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में भोजन कहाँ पर पचता है? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि मानव के शरीर में भोजन का पाचन कहाँ पर होता है, तो इसका सही आंसर था छोटी आंत में संपूर्ण जो भोजन होता है इसका पाचन होता है भोजन का छोटी आंत में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कानों में ध्वनि सुनने की क्षमता कितनी है? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारे कानों में कितनी डेसिबल की ध्वनि हम कानों में सुन सकते हैं, तो ये क्वेश्चन में पूछा गया था। तो 40 डेसिबल की जो ध्वनि होती है इसे हम कानों में सुन सकते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप इसका सही आंसर लगा सकते थे 40 डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्र धातु है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो पीतल जो होता है कॉपर और जस्ता का मिश्र धातु होता है। यहाँ पर ये गलत है लिखा हुआ, टीन, कॉपर और जस्ता का मिश्र मिश्र धातु होता है पीतल। तो आप इसे याद रखिए, कॉपर और जस्ता। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जी का मान कितना होता है? दोस्तों यहाँ पर जो कैपिटल जी होता है, बड़ा जी, इसका मान भी पूछा गया था और मैं आपको पहले छोटे जी का मान ही बता चुका हूँ, क्योंकि जो यहाँ से दोनों जी हैं, कल से पहले दो जो छोटा जी है उसका मान भी पूछा गया था और यहाँ पर सुबह की मीटिंग में बड़े जी का मान भी पूछा गया था। तो दोस्तों अगर बड़े जी की मान की बात करें तो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुणा दस की घात माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, तो ये इसका मान है, आप इसे याद कर लीजिए। और जो छोटे जी का है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, नाइन पॉइंट एट वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये छोटे जी का मान है। और बड़े जी का मान है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप इन दोनों को याद कर लिए, हो सकता है आपसे आगे भी पूछा जाए। दोस्तों यही थे जितने क्वेश्चन आज मुझे मिल पाए थे, काफ़ी कम क्वेश्चन आज मुझे मिले हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करें। और दोस्तों अगर आप gk Track की यानी कि ट्रिक के साथ जीके याद करना चाहते हैं, मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दूंगा। आप जितनी भी वीडियो है ट्रिक के साथ मैंने बनाई है, काफ़ी आसान ट्रिक के साथ वीडियो बनाई है, आप उन्हें याद कर सकते हैं। तो आप उन वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।